Hello friends, Neelam Babbar channel में आपका स्वागत है। अपना टॉपिक शुरू करने से पहले मैं आपको एक शॉर्ट स्टोरी सुनाती हूँ। एक बार एक नर्सरी क्लास के बच्चे को टीचर ने पूछा, आप बड़े होकर क्या बनोगे? तो इनोसेंट बच्चे ने क्या आंसर दिया, मैं बड़ा होकर टीवी बनना चाहता हूँ। टीचर स्माइल्ड और पूछा, ऐसा क्यों? बच्चे का जवाब क्या था, मेरे पेरेंट्स सारा दिन टीवी ही देखते रहते हैं, यदि मैं टीवी बनूंगा तो मेरे पेरेंट्स मुझे ही देखा करेंगे। इसका मतलब ये हुआ कि बच्चे चाहते हैं कि हमारे पेरेंट्स अपना कीमती समय हमारे साथ स्पेंड करें। अब देखते हैं कि मेरी स्टोरी का लिंक इस टॉपिक के साथ क्या है। लॉकडाउन में बच्चे ज़्यादा बोर होने लग गए हैं, क्योंकि घर में पूरी तरह से बंद होने के कारण वे घर के पास के पार्क में भी खेलने नहीं जा रहे। ऐसे में बोरियत से बचने के लिए इन दिनों मोस्टली बच्चे मोबाइल, टीवी, अदर गैजेट्स पर अपना समय स्पेंड करते हैं। पेरेंट्स भी नॉटी बच्चों को टिकाकर बैठाने के लिए उन्हें अपना मोबाइल पकड़ा देते हैं, परंतु बच्चों को टाइम स्पेंड करने के लिए ज़रूरत से ज़्यादा मोबाइल या अन्य गैजेट्स देना ना तो गुड है और ना ही सेफ। ऐसे में फिर क्या करें? बच्चों के साथ मस्ती करें, उन्हें कुछ नया सीखने को मिलेगा। सुबह मॉर्निंग इवनिंग बच्चों को के साथ खेलें, क्योंकि बड़े और बच्चे सभी का रूटीन लॉकडाउन में चेंज हो गया है। सभी मोबाइल, टीवी, लैपटॉप और अदर गैजेट्स पर ज़्यादा टाइम स्पेंड करते हैं, जो हमारी हेल्थ के लिए भी अच्छा नहीं है। ऐसे में ज़रूरी है कि आप अपने बच्चों के साथ खेलें। अब सवाल उठता है कि क्या खेलें? बच्चों की एज के हिसाब से उनके साथ कोई भी इंडोर गेम खेलें, जैसे badminton, cricket, rabbit walk, monkey walk, लंगड़ी टांग, स्टापू, रस्सी कूदना। ऐसी कई गेम्स हैं जो कम जगह पर आसानी से खेली जा सकती हैं। अपनी बचपन की गेम्स बच्चों के साथ शेयर करें। इसी प्रकार बच्चों के साथ खेलने से आपकी भी एक्सरसाइज हो जाएगी और इन्जॉयमेंट भी होगा। बच्चों को क्राफ्ट वर्क करवाएं। बच्चों को क्राफ्ट वर्क में बिज़ी कर सकते हैं। ड्राइंग, पेंटिंग करवाएं। अपने बचपन के एक्सपीरियंस बच्चों के साथ शेयर करें।
घर पर पिकनिक मनाएं। घर पर है ही टेंट लगाकर कारपेट या मैट बिछा लें, कुछ स्नैक्स बना लें, बच्चों के साथ पिकनिक मनाएं। Children will like this new experience. Her rose story session रखें। यदि बच्चे छोटे हैं तो उन्हें स्टोरीज पढ़कर सुनाएं और यदि बच्चे बड़े हैं तो उनको कहें कि वो आपको स्टोरी पढ़कर सुनाएं या पोइम्स भी सुन सकते हो। इससे बच्चों में स्टोरी टेलिंग टैलेंट डेवलप होगा। अगर लड़कियां बड़ी हैं तो उन्हें आप नीटिंग सिखा सकती हैं और किचन में उनसे हेल्प ले सकती हैं। वे प्रैक्टिकली आपको ये बच्चों को ये प्रैक्टिकली भी इम्प्रूवमेंट होगी उनमें। अगर आपके घर में किचन गार्डन है तो बच्चों के बच्चों को उनको उनमें इन्वॉल्व करें, उन्हें names plant names of the plants, agricultural implements ऐसी चीज़ों के नाम सिखा सकते हो। बच्चों के साथ खूब मस्ती करें। अगर आप ऐसा करेंगे तो आप अपने बच्चों को गैजेट एडिक्ट बनने से रोक सकते हो। अगर आप उन्हें ना रोक पाए तो आगे जाकर आपको मुश्किल आएगी, क्योंकि lockdown में तो आपको ये बुरा नहीं लग रहा, परंतु lockdown के बाद आपको अपना मोबाइल नहीं मिलने वाला। इसलिए lockdown को भी लॉन्ग समर वेकेशन ही समझिए। जिस तरह समर वेकेशन में आप अपने बच्चों को बिज़ी रखते हैं, आप उसी तरह करें ताकि lockdown के बाद जब बच्चे स्कूल जाएं तो पूरी तरह उनका मन स्टूडेंट स्टडीज़ में लगे। अपने दोस्तों और टीचर्स के साथ वो फिर एंजॉय कर सकते हैं। कैसा लगा आपको मेरा टॉपिक? अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो आप कमेंट एंड शेयर ज़रूर करें and also subscribe my channel. Thank you.